नमत्यें, स्वास्यसमंदी चच्चा, होमियोपेतिक में एक दवा जिसका नाम फासपोरस तीसपोटेंस, ये एक ऐसी दवा है, जो रोज मर्ना में इतनी काम नहीं आती, बाकी इसका जो कारिय च्चेक्त्र है, वो बहुत विश्तार है, और कहीं रोगों की तो ये पेटेंट दवा है, मोत्या बिन्द से लेकर गए, फासपोरस के अंदर जो माचिस होती है, उस पे जो अपन तिली रगडते हैं और वो जो छड़ावा मसाला होता है, वो फासपोरस होता है, तो माचिस के उपर तिली रगणने से क्या पैदा होता है आग पैदा होती है और आग के अंदर जा होता है जलन तो फोस्पोरस की जलन वेशी ही होती है तीन चार दवाईयां मुक्य है होमियोपेतिक में जिसमें पर्षंड जलन होती है फोस्पोरस की जलन का मैंने बताया आपको, इसकी कॉम्प्लीमेंटरी दवा आर्सनिक एल्ब उसमें भी जलन होती है, और इसकी एक और कॉम्प्लीमेंटरी दवा कार्बो वेजिटेबिलिस, उसकी जलन जैसे कोईले धदकते हैं, वेशी होती है, इसलिए फास्फोरस के पहले फास्फोरस के बाद में कभी भी आप कार्बो वेजटेबलिस या आर्षनिक ले सकते हैं अगर ये पुरा काम नहीं करती है तो या इसको लेने के बाद आपको कोई परेशा नहीं आये तो आर्षनिक को भी तीज से उपर नहीं लेना से ये दो सो तक भी ले सकते हैं पार्बो वेजटेबलिस को आप तिन पोटेंसी लेके थरियक से लेके एक लाग पोटेंसी तक भी लेंगे तो आपको कोई हानी नहीं करेगी क्योंकि वो कोई इतने तीवर चीज से नहीं बनी वो कोई लेको सकती करत करके बनाई गई हैं और फिर ओक्षिजन दायक है तो आदमी को कम ओक्षिजन से जो तकलीफ होती है जैसे किसी को कमरे में बंद कर दिया पांच मिंट बाद ही वो कहेगा पंका चलाओ तो कार्वो वेजिटेबिलिस के पेसेंट की जो ये समश्याएं होती है तो बीमारी हो और कुछ भी हो वो कहेगा पंका चलाओ फुल कर दो लेकेशिस के अंदर भी ये लक्षन है उसका रोगी भी पंका चलाने को कहता है लेकिन वो कहता है कि इसको दूर रखो पहले टेबिल पंके से दूर रखो तो ये जो शिलिंग फेन है तो उसकी स्पीड कम कर दो जबकि कार्वो वेजिटेबिलिक्स का पेसेंट कहेगा फुल कर दो एक नहीं दो लगा दो तेन लगा दो तो इन लक्षनों को समझना अतियावशक है बनिश्पत रोग को आर्सने के रोगी को जलन होती है उसके साथ में बेचेनी होती है बेचेनी होती है बेचेनी के अंदर उसकी सकती हिन हो जाता है रोग भोगते भोगते और सकती हिन होने के बाद उसमें उठना बगना चलना ये ठाकत नहीं देती ऐसा जो दूबला पतला कमजोर रोगी है उसको आर्सने के सबसे अच्छी पोटेंसी है तीज पोटेंसी देना चाहिए देखो मैं अपने हिसाब से ही आपको फोस्पोरस के बारे में समझाऊंगा वरना फोस्पोरस का जो आर्टिकल है कम से कम दस पेज के अंदर है जिसको अगर मैं लगातार बोलू तो दो ड़ही गंटें लगें इसलिए आपको समझ में आये जैसी ही मैं बात करूँगा जो जिल्लियां होती है वो उतेजित होती है वो नाड़ी के अंदर हल्की जलन उत्पन होती है तो इसकी वज़े से लखवा रोग भी हो सकता है ये हड्डियों को विशेश करके निचले जबडे और पेर की लंबी हड्डी को खून को जो दूसीत हो जाता है ठीक करती है इससे रक्तबाही काउंग तता सरीर के परतेक तंतू मद जनक अपकर्स उत्पन होता है और पीलिया रूग तक हो जाता है उन सब को ये ठीक करता है ये सरीर के पोशन अर्था चापा पच्चे ये खिरिया को नश्ट करता है लिवर में सोजन उत्पन करने की कारण बनती है यानि कि लिवर में अगर सोजन है तो फास्पोरस की एक दो खुराक्ति इस पोटेंशी में लेनी चाहिए चमड़ी पतली है तो भी लेनी चाहिए शरीर के अंदर से रस रक्त की हानी हो गई है तो भी फास्पोरस उस कमजोरी को ठीक करती है और इसके अलावा फास्पोरस उस्टी का इसका जो रोगी होता है उसका उत्षा कम होता है मानसिक लक्षन माइना रखते हैं रोगी का मन चीज चीज होता है तरह दर लगता है और रोगी को ऐसा लगता है कि हर कोई हर कोई चीज रेंकती हुई बाहर निंकल रही है तता दिवे दस्ति जैसे दसा उत्पन हो जाती है अचानक रोगी चौंख पड़ता है रोगी को बाहरी प्रवाओं के प्रती अधिक ऐसे हिनुस्ता और रोगी को सोचने की सक्ति कम हो जाती है रोगी पागलों की तरह वेवार करता है कुछ लकवा रोग जैसे भी दिखाई देते हैं आनन्द की अनुभूती नहीं होती अकेले रहने पर मर्ट्यू का भे लगता है मर्ट्यू का भे अकेले रहने पर लगता है यह लक्सन एको नाइट का भी है लेकिन एको नाइट का रोगी बलिश्ट होता है आर्षनिक का भी ये लक्षन है लेकिन आर्षनिका रोगी फोस्परस से भी कमजोर होता है सरीर में उत्यजना होती है सारा सरीर गरम रहता है इस परकार के मानसी लक्षनों को ये ठीक करती है इसके रोगी के शिर के जो लक्षन है बुड़े वेक्टियों को चकर आता है चकर, चकर की पचासों दवाईया हो मेपेतिक में है सबसे पहले ब्राहिनया लेते हैं फिर कोनियम लेते हैं तो आप ऐसे कितने भी दवाई ले लो काकूलस इंडिकल से ले करें कितनी भी ले जो चकर ठीक नहीं होते इसलिए है अगर चकर आ रहे हैं आपके आज पास को डॉक्टर नहीं है तो मैं नाम बोल देता हूँ कोई सी बात नहीं है एलोपेतिक में कहीं ऐसी गोले आती है जो चक्कर को आराम देती है, वर्टिना वगेरा इस तरह की गुल्या होती है, अपने डोक्टर से लिखा के लिए अपने मंतर ने, तो आपके चक्कर फोरण ठीक हो जाएंगे, और इसमें आप उलज गए होमियोपेटिक में, और वक्त ज्यादा लग गया तो आप परिशान ह हो जाएंगे, फिर डाक्टर के पाल भगेंगे, उससे बेहतर है, चक्कर आते हैं, या तो कोई बहुत गुण वाला डाक्टर है, जो दवाई लिख दे, नहीं तो आपको एलोपेटिक में चला जाना चाहिए, कोपड़ी पर खुजली होती है, बालों में, रुसी होती है, बाल जुंडों के अंदर गिरते हैं, इस परकार की तकलीक में पास्फोरस एक ताकतवर दवा है, आँखों के मोतिया बिंद होने के साथ ही ऐसा लगता कि परतेग वस्तु कोहरे से परदे से डखी हुई है, आँखों के सामने धूलकंद तेर रहे हैं, जिसके गारण से आँखों के ओपर खींची जा रही है, आँखों के सामने काली बिंदू उड़ती सी दिखाई देती है, आँखों के ओपर हाथ की चाया करने से ठीक तरह से दिखाई देना लगता है, आँखों को देखने से अधिक उप्योग किये बिना ही आँखों, आँखों वे मस्तिक् भट्ति को देखकर बट्ति की चारों और हरे रंग की परकास की गोलाकार आबा दिती है, नाडियां कमजोर हो जाती है, पलकों आँखों की आजपास सूजन हो जाती है, शुकल मंडल यानि की पुतली का सफेद हो जाना, बरोनिया लंबी मुडी हुई शी महसुस होती है, तं जाता है, शरीर की बाहरी पेशियों पर लखवा के लक्षन दिखाई देते हैं, एक वस्तु की दो वस्तु दिखाई देते हैं, अधिक संबोग करने के कारण आँकों में रोक के लक्षन बनते हैं, कनी निका वाहिकाओं की दनस्त्रा यानि की ठ्रोंबोसी तता कनी निका लिट्टी रेखाएं, पड़ती हैं, आँकों की रोशनी ठीक परकार की नहीं रहती, आँकों की कनी निका में रोग उत्मन होते हैं, इस परकार आँकों से संबन दी जो भी तकलीफ है, यानि की फोट्स पोरस, आँकों की एक बहुत बेतरी दवा है, तीस पोटेंशी में परियोग करें, कान के लिए भी रोगी को सुनने में परेशानी होती है, विशे इसकर दूसरे मनुष्य की आवाज हैं, एक सब्द कान में बार बार गुंसता रहता है, आंतरिक बुखार होने के साथ ही कान से कम सुनाई देता है, इस परकार कान के समन्दित लक्षनों से फ फास पोरस उपयोगी है, और शिद्दी का परियोग करना लाब दाएक होता है, मैंने आपको फास पोरस को एक यूं मान के चलो की बहुत सुख्स में रूप में समझाया है, इसमें एक ही चीज ध्यान देने की है, कि फास पोरस का जो रोगी होता है, उसको चकर की होती है, क्योंकि कांच से भी कोई बीमारी होने से चकर आते हैं, तो कांच से समन्दित बीमारी में चकर आने हैं, उसमें फास पोरस भी लाब करती है, कांच से समन्दित कोई रोग होने पर चकर आने पर नेटरम, शेली, शेलीकम, टीस पोटेंसी बहुत लाब करती है, और और सामने कमजोरी के चक्कर में फासपोरस बहुत लाब करती है, आंखों की मोतिया बिंद की इस्तिती के अंदर अब तो सब ओप्रेशन होगे, हर एक दिन में छोड़के एक दिन छोड़के तीस पोटेंसी का फासपोरस लेना चाहिए, अगर जाला पग गया है तो साइली श पतम कर देगा, और कोई ऐसी बीमारी हो जिसमें रोगी बहुत कमजोर हो गया हो, बेड़ पे आ गया हो, तो फासपोरस अगर ले रहे हैं तो उसके साथ मैं आर्सनिक एल्प तीस ले मैं, और कमजोरी के अंदर कार्बो वेजिटेबिलिस 200 पोटेंसी दे वे, इस तरह से इ इन तीनों दवाओं को आप काम में लेंगे, तब जाकर के रोगी दूरस्त होता है, एक बार रोगी एक डाक्टर के पास जाता है, उस वक्त जो लक्षन होते हैं तो वो दवा लिख देता है, वो अगर नहीं जाता है तो फिर वो ठीक नहीं हो पाता, क्योंकि शरीर में लक अपास पर अच्छी दवा बहुत अच्छी दवा है, लेकिन इसकी तीस पॉटेंसी भी इतनी गहरी किर्या करती है, इसका किर्या इस्तितिकाल 90 देज, 90 दिन तक इसकी किर्या और शरीर में रहती है 30-ON-CY की, आसनिक एल की भी 90 दिन रहती है, और लेकेसिस की भी 90 दिन रहती है. जबकि नक्सवामिकागागी और एकोनाइट की कुछ ही गंटों रहती है, तो आपने अगर नक्सवामिकागागाग簡 गलत परयोग भी कर दिया है, तो कोई थोड़ी बहुत उनसे आपको तकलीब भी होगी तो दो-चार गंटे में खतों हो जाती है लेकिन अगर इन दवाओं को तीनों में से एक आसनेक एल्ब और लेकेशिस और ये फॉस्फोरस इनका परियोग बहुत सोच समझ के करें वरना इसकी जो तकलीब है वो 90 दिन तक आपको 30 फोटेंसी की तकलीब दुख देती रहेगी आप अपना अलग से इलाज कराते रहेंगे आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये तकलीब किस बज़े से होई है इसलिए फॉस्फोरस का लेकेशिस का आरसनेक एल्ब का जो गूड किरिया करने वाली मेडिशन हैं उनका प्रियोग आप अपने मन से न करें और अपने डॉक्टर की राय से करें और बराबर उसको रिपो कमना एं जेरो बदाईया बेहन भाई का ये त्योहार मंगल मेहो सबको ठैंक्स